ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना YouTube Channel पर। दोस्तों, नया साल जल्दी ही शुरू होने वाला है। साल 2023 की भाग्यशाली राशियों की जानकारी दूंगा। नए साल के आने में सब थोड़ी सी समय है और सभी के मन में जिज्ञासा है कि नया साल हमारे राशि के हिसाब से कैसा रहेगा। तो ऐसी सात भाग्यशाली राशियों की मैं जानकारी दे रहा हूं जिनके लिए नया साल नई उम्मीदें लेकर के आने वाला है। नया साल जैसे जैसे करीब आता है, लोगों के मन में नौकरी, व्यापार, सुख सुविधा, धन लाभ, पुत्र प्राप्ति, रिश्ते और सेहत से जुड़े कई सवाल उनके मन में होते हैं। साथ ही वाहन, जमीन, मकान और संपत्ति के सपने के बारे में भी लोग सोचने लगते हैं। क्या नया साल हमारे लिए शुभ रहेगा? हमारी संपत्ति के लिए, वाहन के लिए, स्वास्थ्य के लिए, संतान के लिए आने वाला साल कैसा रहने वाला है? दोस्तों, कुंडली के हिसाब से जिन ग्रहण पर भगवान की कृपा हो और जो ग्रह शुभ स्थिति में हो, जिन राशियों पर उनकी दृष्टि होती है, तो नए साल की शुरुआत में जैसी स्थिति बनती है उसी प्रकार से पूरा साल व्यतीत होता है। कुंडली अध्ययन में सभी बारह घरों में से कुंडली का चौथा घर, जिसे चौथा भाव भी कहते हैं, जातक के घर, वाहन और संपत्ति के बारे में मालूम होता है। इसके अलावा गुरु, चंद्र, शुक्र और मंगल ग्रह भी व्यक्ति के घर और वाहन के इच्छाओं को व पुत्र प्राप्ति की इच्छाओं को पूरा करते हैं। 2023 की गणना के आधार पर सभी बारह राशियों में से सात राशि के जातकों को विशेष लाभ मिलने वाला है। इनकी सभी मनोकामनाएं पूरी होने वाली हैं। पहली जो राशि है वह है vrashabh rashi. साल 2023 vrashabh rashi के जातकों के लिए बहुत ही शानदार और अच्छे से बीतेगा। इस वर्ष इनके सभी सपने पूरे होने के आसार हैं। vrashabh rashi वालों को वाहन, मकान और पुत्र धन प्राप्ति का लाभ मिलेगा, सपना पूरा होगा। संपत्ति के लाभ के लिहाज से यह वर्ष आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है। दूसरी जो राशि है kark rashi. नए साल आपके लिए संपत्ति के लिए बहुत ही अच्छा है। यह साल आपके लिए बेहतरीन तरीके से बीतेगा। परिवार में खुशियों का पल रहेगा। इस वर्ष शुक्र ग्रह आपके चौथे भाव में गोचर करेंगे, जिसके कारण वाहन और संपत्ति की इच्छा जरूर पूरी होगी। कुंडली का चौथा स्थान मकान और संपत्ति का होता है। साल के आखिरी महीने में आपको कोई बड़ी संपत्ति हासिल हो सकती है। तीसरी जो राशि है कन्या राशि। मकान, जमीन और पुत्र के आपके योग हैं। साल आपके लिए शुभ रहने वाला है। इस साल आपके सभी सपने लगभग पूरे होंगे। इस राशि के जातकों को वर्ष के शुरुआती महीने में ही कोई बड़ी संपत्ति की डील हो सकती है। इसके बाद दिसंबर में एक अन्य खुशखबरी भी आपको जल्दी मिलेगी। अगली राशि है तुला राशि। साल 2023 तुला राशि के जातकों के लिए धन दौलत वाहन संपत्ति के लिए बहुत ही शुभ रहने वाला है। कई प्रकार की सुख सुविधाएं आपको प्राप्त होंगी, कई शुभ समाचार आपको मिलेंगे। पुत्र का है, धन का है, स्वास्थ्य में बेहतर फील करेंगे, भूमि जायदाद का लाभ मिलेगा। कई ऐसे कार्य जो रुके हुए हैं, नहीं बन पा रहे हैं, मेहनत आप कर रहे हैं तो वह कार्य भी आपके बनेंगे। जो भी मुसीबतें हैं, परेशानियां हैं, सारी मुसीबत और परेशानियां दूर होना शुरू हो जाएंगी। वृश्चिक राशि वालों के लिए भी यह साल बेहद ही शुभ रहने वाला है। वृश्चिक राशि वालों को हर प्रकार का सुख और वैभव प्राप्त होगा। भूमि जायदाद का, मकान का, अगर कोई किसी से लड़ाई झगड़ा चल रहा है, कोई केस चल रहा है तो उसमें भी आपको विजय मिलेगी। संतान का शुभ समाचार आपको मिलेगा। कोई लंबे समय से बीमार चल रहा है तो उसके स्वास्थ्य में भी सुधार आएगा। धनु राशि वालों के लिए यह साल बहुत ही अच्छा रहने वाला है। धनु राशि के जातकों को मकान, जमीन और वाहन के लिए यह साल बहुत ही शुभ रहेगा। शनि महाराज की विशेष कृपा आपके ऊपर होगी, जिसके कारण सभी तरह की शुभ सुविधाएं आपको प्राप्त होंगी। साल के शुरुआती महीने में देवगुरु बृहस्पति आपके चौथे भाव में विराजमान होकर संपत्ति प्राप्ति का, योजनाओं का प्रबल योग बनाएंगे और पुत्र प्राप्ति का आपका योग बनेगा। साल 2023 आपके लिए बेहद ही शुभ रहने वाला है। मकर राशि, धन और संपत्ति के लिहाज से आपके लिए यह साल बहुत ही शुभ रहेगा। इस साल आपको सभी तरह की शुभ सुविधाएं प्राप्त होंगी, जिसमें विशेष रूप से नया मकान का सपना और नई कार का सपना भी पूरा होगा। अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर आपके लिए बहुत ही शुभ रहने वाले हैं। इन महीनों में आपको कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा। मीन राशि, दोस्तों यह भाग्यशाली राशियों में से लास्ट राशि है, जिसका योग बहुत ही अच्छा है। देवगुरु बृहस्पति आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी करेंगे। देवगुरु बृहस्पति की कृपा से स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, भूमि जायदाद का लाभ मिलेगा, पुत्र प्राप्ति के योग बनेंगे, हर प्रकार का सुख और वैभव प्राप्त होगा। बात करते हैं, ये तो rashifal रहा, अब उपाय करने हैं आपको। देखो, ओम अंजनी सुताय विद्महे वायु पुत्राय धीमहि तन्नो मारुति प्रचोदयात्। नियमित रूप से प्रत्येक मंगलवार की मंगलवार को हनुमान जी के सामने दीपक जला करके दो केले के फल रख करके इस मंत्र का आपको जाप करना है नियमित रूप से।
जिसके प्रति कार्य में रुकावट आ रही है, स्वास्थ्य अच्छा नहीं है या किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है, तो आपको यह कार्य जरूर करना है। हनुमान जी के सामने दीपक जला करके दो केले के फल रख करके इस मंत्र का जाप करेंगे। संभव हो सके तो हनुमान जी को चोला भी चढ़ाएं। दोस्तों, जो आपके मन में कामना है, जो इच्छा है, आपकी प्रत्येक इच्छा पूरी होगी। इस मंत्र का आपको जाप करना है, मंत्र लिख करके रख लेना है। यह हनुमान जी का गायत्री मंत्र है, इसका प्रभाव बहुत ही ज़्यादा है। शत्रु भय, कर्ज से मुक्ति, स्वास्थ्य में लाभ, आ रही सारी विघ्नों को यह मंत्र आसानी से दूर कर देता है। दूसरा उपाय है पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाना। नियमित रूप से साल 2023 में आपको ध्यान रखना है कि पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके आप नियमित रूप से परिक्रमा करेंगे। इससे जीवन में आ रही सारी संघर्ष, सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। विशेष योग बने हुए, बहुत ही अच्छे योग बने हुए हैं। तीसरा उपाय, भगवान शिव की नियमित रूप से पूजा। घर में शिवलिंग ला करके रख लें, छोटा सा शिवलिंग ला करके रख लें और नियमित रूप से आपको जल चढ़ाना है। नियमित रूप से आपको शिवलिंग पर जल चढ़ाना है या गाय के दूध से आप अभिषेक करें नियमित रूप से, इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। दोस्तों, ये उपाय बहुत ही चमत्कारी हैं, प्रभावशाली हैं। अगर आप इन उपाय को करते हैं आपको विशेष लाभ मिलेगा और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। आप यह उपाय जरूर करें और जिन राशियों के बारे में मैंने जानकारी दी है वह राशियां बेहद ही शुभ और भाग्यशाली रहने वाली हैं। भगवान शिव की कृपा से जीवन में आ रहे सारे संघर्ष दूर होंगे, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। ओम।